नमस्कार, मैं हूँ राखी जैन और लो आया चुनाव में आपका स्वागत है। आइए सफर शुरू करते हैं चुनावी खबरों का राजनीतिक विश्लेषक अनिल लोढ़ा जी के साथ। एक खबर अभी हाल ही चंद्रा सिंघवी जी अपने स्टूडियो में भी आए थे, बात हुई थी। पहले वो कहते हैं हम निर्दलियों की सरकार बनाएंगे, अब पता चला है कि उनसे जो कांग्रेस के जितने भी बड़े लीडर हैं, अहमद पटेल, राजीव शुक्ला और जितने भी हैं, वो उनसे जाके मिले हैं और उन्होंने ये उनसे कहा है कि जहां जरूरत पड़ेगी तो निर्दलियों को लेकर कांग्रेस में आएंगे।
मैं समझता हूं कि बात तो सही है कि अहमद पटेल गए उनके घर पे नाश्ता करने और राजीव शुक्ला भी गए, पर ये बात चंद्रा सिंह भी कह रहे हैं कि ऐसा अहमद पटेल ने कहा है।
जी। जी।
अहमद पटेल नहीं कह रहे, वो तो ये कह रहे हैं कांग्रेस सरकार बना रही है। तो चंद्रा सिंघवी ने कहा है। अब ये बड़े नेता गए हैं उनके घर नाश्ता करने। सिंघवी बहुत पुराने कांग्रेसी हैं, एक जमाने में ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के सेक्रेटरी हुआ करते थे। उस जमाने में वो मध्य प्रदेश के प्रभारी थे। मध्य प्रदेश प्रभारी के रूप में उन्होंने एक बार आठ या बारह कितने मंत्रियों के इस्तीफे करा दिए थे, दिग्विजय सिंह जब चीफ मिनिस्टर थे, और बड़ा भारी कांड हुआ था, बड़ा भारी मामला हुआ। फिर वो जब राजस्थान में हरदेव जोशी की सरकार में उनको मंत्री पद का दर्जा मिला था, तब उनके पक्ष में और उनके खिलाफ आठ आठ मंत्रियों ने इस्तीफे दे दिए थे। तो बड़े चमत्कारिक और कंट्रोवर्शियल व्यक्तित्व हैं। तो उनको इस बात के लिए जाना जाता है कि पहली बार वसुंधरा जब मुख्यमंत्री बनी थी तो कांग्रेस को कल्पना नहीं थी कि बीजेपी स्पष्ट बहुमत ला पाएगी, भैरव सिंह शेखावत के जमाने में नहीं ला पाई।
जी।
पर चंद्रराज सिंघवी ने एक विज्ञापन दिया था भास्कर में, भाजपा 120 प्लस, और एक्यूरेट 120 सीट आई और प्लस वो निर्दलीय आए जिनको भाजपा ने खड़ा किया। तो इससे उनकी धाक जमी, उनके पास भी कैबिनेट मंत्री के दर्जे का पद आया, बाद में वो छिन गया। तो वो अपनी रेलेवेंस निकाल लेते हैं कहीं ना कहीं, हाशिए में नहीं रहते कभी भी।
हम्म। हम्म।
चुनाव आता है, इस तरफ से उस तरफ से, इससे मिलकर उससे मिलकर, अपनी प्रासंगिकता तलाशना उनसे बेहतर कोई नहीं जानता।
जी।
अपने आप को प्रासंगिक बना लेना। तो हाशिए में रहने वाले वो नहीं है। उन्होंने सबको बुला लिया, सब आ गए, नाश्ता कर लिया, चाय पी ली, पुराने कांग्रेसी हैं। हो सकता है एक दिन पहले चंद्रराज सिंघवी के समधी रविंद्र सिंह बोरा, जो राजाखेड़ा से बीजेपी के एमएलए थे, राजाखेड़ा से बीजेपी का टिकट उनके परिवार में मिलना था, नहीं मिला तो वो कांग्रेस में आ गए।
जी।
तो समधी कांग्रेस में आ गए तो कांग्रेस को समधी को कांग्रेस आने में हो सकता है ये भी सूत्रधार रहे हों।
जी।
तो इस वक्त वो स्पष्ट कह रहे हैं कि कांग्रेस सरकार बनेगी चंद्रराज सिंघवी, और बनने में अगर निर्दलियों को सहयोग लगता होगा तो मैं उसको तैयार हूं निर्दलियों को इकट्ठा करके घेर के लाने के लिए।
जी।
और यही अहमद पटेल ने मुझसे कहा है जैसा वो कह रहे हैं, और यही मैंने अमित अहमद पटेल से कमिटमेंट किया है।
जी।
अब निर्दलीय खुद चल के आ जाते हैं उड़ के, या ये लेके आ पाते हैं, ये अलग समय बताएगा।
जी।
लेकिन फिलहाल ये एक घटना है, इसमें कोई दो राय नहीं कि इतने बड़े कांग्रेस के लीडर उन चंद्रराज सिंघवी के घर गए, जिन चंद्रराज सिंघवी ने वसुंधरा राजे की पहली सरकार लाने में बड़ा भारी योगदान दिया रणनीति बनाने में, और जो बीजेपी में नहीं रहे, कई पार्टियों को होते हुए इस वक्त बिल्कुल निर्दलीय मंच बनाकर बैठे हुए हैं। आने वाले समय में खासतौर पर लोकसभा चुनाव में हो सकता है चंद्रराज सिंघवी को इसके बाद कांग्रेस तरफ से कोई भूमिका निभाने का अवसर मिले और उनके समधी को भी कोई अच्छा प्लेसमेंट कांग्रेस में मिल जाए।